अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Aurangabad की शादियों और दावतों में बनने वाले मटन naan khaliya की रेसिपी, जिसको हम बनाने वाले हैं बहुत इजी तरीके से। आपको बहुत पसंद आएगी ये रेसिपी जब आप ट्राई करेंगे। तो रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को SUBSCRIBE और अपने फैमिली और फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं इस रेसिपी को हमने कैसे बनाया। मटन naan khaliya बनाने के लिए हमने यहाँ पर एक किलो मटन ले लिया है। हमने यहाँ पर बोन के साथ लिया है, आप चाहें विदाउट बोन भी ले सकते हैं। अच्छे से इसको हमने वॉश कर लिया है। अब यहाँ पर हमें लेना है एक वेसिल, और देखिए अब बेसिल ले लिया है तो इसमें ऐड कर देना है हमें प्याज। तो यहाँ पर मैंने 250 ग्राम यानी 250 ग्राम प्याज लिया, इसको स्लाइसेस में कट कर लिया है। तो प्याज ऐड कर देंगे। अगर आपने अभी तक INSTAGRAM या फिर FACEBOOK पर फॉलो नहीं किया है तो जल्दी से जाइए फॉलो कीजिए, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पर ऐड कर देना है हमें मटन। तो हमने यहाँ पर मटन ऐड कर दिया है और अब ले लेना है हमें यहाँ पर अदरक लहसुन का पेस्ट। तो दो टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड कर देना है, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर और वन टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, वन टीस्पून रेगुलर लाल मिर्च पाउडर। लाल मिर्च की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। अगर तीखा थोड़ा खाना पसंद करते हैं तो मिर्च की क्वांटिटी बढ़ा लीजिएगा। अब दो टीस्पून यहाँ पर मैं नमक ऐड कर दूंगी। नमक भी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही डालिएगा, जितना भी आप खाना पसंद करते हो। तो यहाँ पर मैं ऑयल ऐड कर दूंगी। तो हमने यहाँ पर एक कप ऑयल ऐड किया है। ऑयल की क्वांटिटी इसमें ज़्यादा जाएगी और अगर आप चाहें तो ऑयल को कम कर सकते हैं, बट इस गोश्त में ऑयल की क्वांटिटी क्वांटिटी ज़्यादा जाती है। अब देखिए अच्छे से इसको मिक्स कर लेना है। रेसिपी पसंद आ रही है तो प्लीज़ चैनल पर नए हैं तो SUBSCRIBE ज़रूर कर लें ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। अब इसको कवर कर देंगे और हाई फ्लेम पर पकने छोड़ देंगे दस से पंद्रह मिनट के लिए। तब तक हम यहाँ पर देखिए इसके मसाले तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए हमने एक पैन ले लिया है, इसमें हमने खोपरा ऐड कर देना है। तो आधे से थोड़ा कम हमने खोपरा लिया था जिसको हमने कट कर लिया है, और बारह से चौदह हमने काजू ले लिए हैं तो ये ऐड कर देंगे। वैसे यहाँ पर मैं काजू ऐड कर रही हूँ, अगर इस गोश्त में बिलाबे की चिरौंजी जाती हैं तो अगर आपको वो मिलती हैं तो वही ऐड कीजिएगा। मुझे नहीं मिली, मैंने बहुत ढूंढा पर नहीं मिली, और लास्ट में ये ऑनलाइन मिल रही थी तो इतना टाइम नहीं था मेरे पास, तो मैंने यहाँ पर काजू ऐड कर दिए। अगर आप बिलाबे की चिरौंजी ऐड करेंगे, क्योंकि ये जो ऑथेंटिक तरीका है बिलाबे की चिरौंजी ही इसमें जाती हैं, तो वो ऐड कीजिएगा। ऑनलाइन अगर आप परचेज़ करना चाहते हैं तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। अब देखिए हमने इनको थोड़ा सा रोस्ट कर लिया है, हल्का सा कलर चेंज हो गया है। तो यहाँ पर दो टेबल स्पून भरकर खसखस ऐड कर देना है और इनको भी हमने थोड़ा सा भून लेना है।
तो देखिए सभी चीज़ों को कलर इस तरह से गोल्डन सा चेंज हो गया, फ्लेम को हमने बंद कर दिया, इसको ठंडा होने देंगे। तब तक यहाँ पर इसका खुशबू वाला मसाला तैयार करते हैं। तो इसके लिए हमने दो इंच के दालचीनी के टुकड़े ले लें, आठ हमने ले लिए हैं लौंग, आधा टीस्पून शाही ज़ीरा यानी काला ज़ीरा और दस हरी इलायची, आधा टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा और आधा टीस्पून काली मिर्च। अगर आपके पास शाही ज़ीरा नहीं है तो स्किप कर दीजिएगा, सफ़ेद ज़ीरे से भी काम चल जाएगा। अब इसको हमने बारीक पीस लेना है। तो यहाँ पर देखिए मसाला हमारा बारीक सा पीस चुका है, तो इसको हमने एक प्लेट में निकाल लेना है, साइड कर देना है। अब यहाँ पर हमने ले लेना है, देखिए हमारे जो काजू और जो खोपरा और खसखस थे वो ठंडे हो चुके हैं, तो इसको भी हमने वही मिक्सी जार लिया है और इसमें ऐड कर देना है, आधा कप पानी ऐड कर देना है, इसका पेस्ट तैयार करना है। जैसे कि मैंने बताया, अगर आपको गुलाबी की चिरौंजी मिलती है तो आप काजू को स्किप कर दीजिएगा और उसमें चिरौंजी आप ऐड कर लीजिएगा। तो अब देखिए हमने पेस्ट बनाकर रेडी कर लिया है। यहाँ पर हमारा गोश्त भी पंद्रह मिनट हो चुके हैं हाई फ्लेम पर पकते हुए। देखिए बहुत सारा पानी इसने रिलीज़ किया है। अब इसी में हमने इसको भूनना है और देखिए इस तरह से जब भूनते जाएंगे और भूनते टाइम ही इसमें हम ऐड करेंगे धनिया पाउडर। तो यहाँ पर मैंने डेढ़ टेबल स्पून, डेढ़ बड़ा चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर दूँगी। और धनिया पाउडर डाल के हमें बहुत अच्छे से इसको भूनना है ताकि धनिया पाउडर की इसमें कोई स्मेल बाकी ना रहे। तो हाई फ्लेम पर बहुत अच्छे से भूनिएगा। अगर आपको हमारे डिफरेंट स्टाइल मटन की रेसिपी या दिल्ली से रिलेटेड बिरयानी की रेसिपी, कौरमे की रेसिपी चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, आप चेक कर सकते हैं। अब गोश्त बहुत अच्छे से भुन चुका था तो हमने जो पेस्ट बनाया था काजू खोपरे का वो ऐड कर देंगे। और इसको ऐड करने के बाद अब इसको हमने पकने के लिए छोड़ देना है। थोड़ा सा भूनेंगे, हाई फ्लेम पर भूनेंगे, कवर कर देंगे। बीच में आप इसको चेक करते रहिएगा क्योंकि हमने इसमें काजू ऐड करे हैं तो वो चिपकते हैं और जलने का डर रहता है, तो आप इसको बराबर चलाते रहिएगा ताकि ये जले ना। अब देखिए हमने काजू और जो भी चीज़ें डाली थी वो अच्छे से डालकर हमने इसको भून लिया है। बहुत अच्छे से भूनेंगे तो बहुत अच्छा वाला टेस्ट आएगा आ, आ, मटन में। तो बहुत अच्छे से भूनिएगा हाई फ्लेम पर। ये देखिए एक मसाला एकदम दानेदार सा हो गया है, बहुत अच्छे से भून लिया है। तो अब इसमें हमने 250 ग्राम दही ऐड कर देंगे और दही डालकर भी हमने इसको अच्छे से भूनना है। तो बहुत अच्छे से भूनेंगे। और अगर आपको हमारी मांडे गोश्त की रेसिपी चाहिए तो वो भी हमारे चैनल पर अपलोड है, ऑथेंटिक रेसिपी, तो आप चेक कर सकते हैं। अब दही डालने के बाद इसमें ऐड करेंगे हम जो गरम मसाला हमने बनाकर रखा हुआ था, पीस कर रखा हुआ था, वो ऐड कर देंगे। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए गरम मसाले को भी हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। अब एक बार फिर से हम इसको भूनेंगे, बराबर भूनते जाना है, सभी मसाले डालता जान डालते जाना है और भूनते जाना है। तो आप देख सकते हैं ऑयल ऊपर सरफेस पर आ गया है और गोश्त बहुत अच्छे से यहाँ पर भुन चुका है। बहुत ही अच्छी खुशबू आ रही है माशाल्लाह से, और ट्राई ज़रूर करें। देखिए कितना अच्छा सा दानेदार सा ये भुनकर रेडी हुआ है।
तो बस अब इसको गलने के लिए हम इसमें पानी ऐड करेंगे, गोश्त को गलने के लिए और ग्रेवी लगाने के लिए। तो यहाँ पर हमने देखिए तीन ग्लास पानी ऐड किए थे। यहाँ पर मैं गर्म पानी का यूज़ कर रही हूँ, तो गर्म पानी ऐड कीजिएगा, इससे टेस्ट में फ़र्क आता है। अगर आप कच्चा पानी डालेंगे तो उससे इतना अच्छा टेस्ट नहीं आएगा जितना कि आप जब गर्म पानी डालेंगे उतना अच्छा टेस्ट आएगा। तीन गिलास पानी ऐड किया था क्योंकि हमें इसमें करी भी चाहिए। अब इसको हमने तीस से पैंतीस मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देना है। तो यहाँ पर देखिए थर्टी फाइव मिनट हो चुके थे। अब इसको हमने खोल कर देख लिया है, लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ा था गलने के लिए। और देख सकते हैं मटन भी अच्छे से गल चुका है और करी भी देखिए पक चुकी है बहुत अच्छे से। तो इसमें वन हैंडफुल कट किया हुआ हरे धनिया ऐड कर देना है। और इसी टाइम पर इसमें हरी मिर्चें भी ऐड की जाती हैं, बट मैं पसंद नहीं करती। अगर आप लाइक करते हैं तो ज़रूर ऐड कीजिए। और देखिए बहुत ही अच्छी तरीके का हमारा naan khaliya बनकर तैयार हुआ है। ये देख सकते हैं बहुत अच्छे से गोश्त गलकर तैयार हुआ है। तो यहाँ पर सर्व कर लेते हैं। ये देखिए करी आप पतली रखना चाहते हैं तो पतली रखें और थोड़ी थिक रखना चाहते हैं तो थिक रख सकते हैं। वैसे ऑथेंटिक तरीका इसका ये है कि ये पतली करी में ही बनता है। तो यहाँ पर देखिए मैंने सर्व कर लिया है, इसको खलिए के साथ हम सर्व करेंगे। ये देखिए, तो ये मैं तोड़ कर दिखाना चाहूँगी। naan के साथ इसको हमने सर्व किया है naan khaliya. तो ये देखिए बहुत अच्छे से मटन हमारा कुक हुआ है, बहुत अच्छे से गला है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। उम्मीद करती हूँ आज की मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ चैनल को SUBSCRIBE करें, वीडियो को लाइक करें। इंशाअल्लाह नई रेसिपी के साथ फिर हाजिर होंगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।